Hello friends, previous video में फ्रेंड्स हम लोगों ने देखा था कि कैसे डॉम को ट्रैवर्स करते हैं, कैसे हम डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल में एलिमेंट्स को ट्रैवर्सिंग करते हैं, कैसे किसी एलिमेंट के पेरेंट को कैसे गेट करते हैं, कैसे किसी एलिमेंट के सिबलिंग्स को गेट करते हैं, कैसे चिल्ड्रन को गेट करते हैं। तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम लोग डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल में डॉम में किस तरह से हम एलिमेंट को क्रिएट करते हैं, क्रिएटिंग एलिमेंट्स। तो वो देखेंगे। तो उसके लिए हमने क्या किया, एक, एक index.html हमने एक ये फाइल क्रिएट की है एंड एक external dot J S file main dot J S file है, जिसका लोकेशन कहाँ है, हमारे फोल्डर के अंदर जे एस फोल्डर है, उसके अंदर मेन डॉट जे एस है एंड इसका हमने इस इंडेक्स डॉट एच टी एम एल में यहाँ पर रेफरेंस दिया है सोर्स में। तो हम सारा जो अपने स्क्रिप्ट है वो इस फाइल में लिखेंगे, जिससे कि ईजिली हमें समझ में आएगा। एंड ये देखिए हमने जस्ट सिंपल सा एक ब्लैंक बॉडी है यहाँ पर, कुछ भी इस एच टी एम एल में नहीं है। तो ये जो रेंडर हो रहा है यहाँ पर, जो हमने इसको इस तरह से ब्राउज किया तो कुछ भी नहीं दिख रहा है अभी यहाँ पर। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कैसे हम यहाँ पर एलिमेंट को क्रिएट करते हैं। तो अब इस बॉडी के अंदर अगर हमें एक डिव एलिमेंट को क्रिएट करना है तो वो कैसे करेंगे, यहाँ मेन में आते हैं एंड सबसे पहले मैं एक कमेंट में लिख देता हूँ यहाँ पर एलिमेंट्स। एलिमेंट्स को कैसे क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे हम देखेंगे यहाँ पर creating a new div element. तो सबसे पहले एक वेरिएबल लिया हमने, let div is equal to document, and document का एक मेथड होता है एलिमेंट क्रिएट करने के लिए, वो क्या है, dot createelement. Create element method में हम क्या देते हैं यहाँ पर, टैग नेम, मतलब जो हमें एलिमेंट को क्रिएट करना है। तो एग्जांपल के लिए जैसे हमें डिव को क्रिएट करना है तो हमने यहाँ पर दे दिया डिव। एंड अब इस डिव को जस्ट हमें क्या करना रहेगा, यहाँ पर हमें इसकी अगर कुछ एट्रीब्यूट्स को सेट करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, जैसे कि हमने डिव पे आईडी, यहाँ पर अगर हमें आईडी सेट करना है तो हमने इसको कह दिया कंटेंट, आईडी को अगर इस तरह से कंटेंट देना है तो ये हमने इस तरह से किया। एंड तो सबसे पहले तो इसको दिखाते हैं कैसे ये ऐड होता है, फिर मैं आपको धीरे धीरे इसमें चीज़ें और ऐड करना बताऊंगा। तो अब हमें इस जो डिव है इस डिव को हमें बॉडी में अपेंड करना है, मतलब एक क्रिएट करना है। तो कैसे करना है, डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी, इसका एक मेथड होता है अपेंड चाइल्ड, मतलब किसी एलिमेंट में हमें चाइल्ड को ऐड करना है, अपेंड करना है, तो उसके लिए अपेंड चाइल्ड एक मेथड होता है और ये इसमें नोड लेता है। तो इसकी जगह पर हम ये अपना जो डिव है वो डिव को हम यहाँ पास कर देते हैं, डिव वेरिएबल को इस तरह से। एंड ये देखिए इसको सेव किया हमने। अगर हम यहाँ पर इंस्पेक्ट एलिमेंट में जाके एलिमेंट में देखेंगे यहाँ पर, तो देखिए मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर, ये देखिए बॉडी है एंड बॉडी के अंदर एक डिव क्रिएट हो गया है जिसकी आईडी कंटेंट है। अब हम इसमें कुछ और भी करना चाहते हैं, हमें कुछ डिव के अंदर कुछ और चाहिए, जैसे div dot inner HTML। Inner HTML क्या करता है, हम इस जो एलिमेंट है उसके अंदर कोई HTML को हम पास करना चाहते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे मैंने यहाँ पर किया टेम्पलेट लिटरल में एक पैराग्राफ पास किया एंड इस पैराग्राफ में हम कुछ टेक्स्ट दे देते हैं यहाँ पर, this is create createElement example, ऐसा कुछ हमने दिया। अब देखिए जैसे मैं सेव करता हूँ तो देखिए यहाँ पर this is createElement example. ये जो पैराग्राफ जो एक हमने स्ट्रिंग यहाँ पर दी है, ये पूरा हमारे इसमें क्या है, इनर HTML हो गया। अब ये आप यहाँ देखेंगे तो ये देखिए डिप के अंदर एक पी पैराग्राफ एक टैग जो है वो ऐड हो गया है। तो इस तरह से हम एलिमेंट को क्रिएट कर सकते हैं। अब इसको एक चीज़ और कर सकते हैं, अगर हम इसको डिव को एक क्लास भी देनी है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, class name and is equal to यहाँ पर एक क्लास दे सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने दे दिया कंटेनर क्लास एंड देखिए जैसे हमने इसको सेव किया तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए डिव में आईडी कंटेंट हो गई एंड क्लास कंटेनर ऐड हो गई है एंड इसके अंदर आप देखेंगे तो एक पैराग्राफ टैग ऐड हो गया यहाँ पर, ये देखिए। तो इस तरह से हम एलिमेंट को क्रिएट कर सकते हैं। अब दूसरा देखते हैं इसके बाद में, इसको मैं अभी रहने देता हूँ ऐसे ही। एंड इसके बाद अब यहाँ पर हम सेकंड नंबर पे क्या देखना चाहते हैं, क्रिएटिंग लिस्ट आइटम्स। तो लिस्ट आइटम कौन से होते हैं, L I, U L L I जो होता है वो हम लिस्ट आइटम। तो हम चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं कि हम पहले यहाँ पर यू एल को बना लें, फिर उसके अंदर इंसर्ट कराएं, अपना क्रिएट कराएं, या हम पूरा अगर यू एल एल आई को क्रिएट करना चाहते हैं तो वो कैसे करते हैं। जस्ट हमने क्या किया, एक वेरिएबल लिया लेट मेनू, एक वेरिएबल लिया and document dot createElement method को कॉल किया एंड हमने यहाँ पास किया यू एल, यू एल हमने क्रिएट किया है। एंड इस यू एल को हमें क्या करना है, जस्ट बॉडी में पहले तो अपेंड करा देना है जैसे कि हमने बाकी किया है। Document dot body dot append child and इसमें हमने किया मेनू को पास किया इस तरह से। तो ऐसे अगर आप देखेंगे तो बॉडी के अंदर अगर आप आके देखें तो यहाँ देखिए एक यूएल हो गया है, लेकिन इस यूएल के अंदर कोई अभी लिस्ट आइटम नहीं है, एलआई नहीं है। तो वो हम कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या किया, मेन्यू को पहले तो एक आईडी दे दी हमने, आईडी को नाम दे दिया लिस्ट आइटम्स, ऐसे कुछ दे देते हैं हम आईडी। एंड हमने यहाँ पर let li is equal to डॉक्यूमेंट डॉट createelement, एक एल आई क्रिएट कर रहे हैं। पहले एल आई को हमने इस तरह से क्रिएट किया एंड जो एल आई है इसका क्या होगा, कुछ प्रॉपर्टीज होंगी, जैसे कि हमने क्या टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट, इसमें क्या हमें टेक्स्ट देना है तो हमने दे दिया यहाँ पर कुछ होम दे दिया इस तरह से। एंड अब हमने क्या किया, मेनू डॉट अपेंड चाइल्ड, पहले तो हम क्या कर रहे थे कि बॉडी पे हमने अपेंड किया एंड अब हम मेनू में ही अपेंड कर रहे हैं। अब मेनू में क्या अपेंड कर रहे हैं हम, एल आई। तो देखिए इस तरह से हम अगर सेव करेंगे, इसको सेव करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक आइटम ऐड हो गया हमारा मेन्यू के अंदर। अगर आपका ऑलरेडी यूएल है, यहाँ पर ऑलरेडी कोई लिस्ट है और उसमें और आपको आइटम ऐड करने हैं लिस्ट आइटम, तो आप ये वाला पार्ट जो है ये ना करके डायरेक्ट इसको सेलेक्ट कर लेंगे एंड यहाँ पर क्रिएट करके इसको अपेंड कर देंगे। हमने सारे का सारा यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। अब एक और आइटम हमें इस तरह से यहाँ पर क्रिएट करना है, तो हमने क्या किया, इसको कह दिया एल आई टू एंड यहाँ पर एल आई टू एंड इसकी भी एक और हमने कॉपी की एंड इसको बोल दिया एल आई टू और इसको कुछ टेक्स्ट दे दिया और जैसे कि सर्विसेज ऐसा कुछ दे दिया हमने। तो देखिए यहाँ पर एक होम हो गया, एक सर्विसेज हो गया। अब आप यहाँ आके अगर देखेंगे तो देखिए यूएल के अंदर दो एल आई क्रिएट हो गई हैं। पहले एल आई में आपका होम है एंड सेकंड एल आई में आपका सर्विसेज। इस तरह से आप आइटम क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स कि कैसे हम लोग creating, creating a script, script element कैसे क्रिएट करते हैं। सो एग्जाम्पल के लिए हमें कोई स्क्रिप्ट है यहाँ पर, जैसे इतनी सारी हमने फाइल्स हैं हमारे पास JavaScript की, ये जेएस फाइल्स हैं, इनको हम अगर अपने एक स्क्रिप्ट टैग क्रिएट करना चाहते हैं, कौन सा स्क्रिप्ट टैग, जैसे ये वाला स्क्रिप्ट टैग है, ये स्क्रिप्ट टैग हम डायनेमिकली क्रिएट करना चाहते हैं JavaScript में, कैसे क्रिएट करते हैं उसको, कैसे तो बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने लिया let script is equal to document dot createelement method call किया और हमने यहाँ पर दे दिया स्क्रिप्ट। एंड इस स्क्रिप्ट को हमने क्या किया, script dot S R C and यहाँ पर हमने उसका कुछ पाथ दे दिया। एग्जाम्पल के लिए जे एस स्लैश, या हमने दिया जे एस स्लैश कोई नाम दे दिया अरे डॉट जे एस। देख लेते हैं यहाँ पर अगर जो एग्जिस्ट करती है वो दे देते हैं, जैसे अरे डॉट जे एस दे दिया, ठीक है। एंड इसके बाद में हमें क्या करना है, document dot body dot Append child, append child and यहाँ पर हमने किया स्क्रिप्ट। तो देखिए जैसे हमने ये किया तो यहाँ देखिए बॉडी में आप देखेंगे यहाँ पर ये देखिए J S slash array dot J S एक स्क्रिप्ट यहाँ पर हमारा क्रिएट हो गया, स्क्रिप्ट टैग। तो इस तरह से एक स्क्रिप्ट टैग हो गया। अब आप चाहें तो इसको एक फंक्शन के थ्रू भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, जैसे हमने इसको एक फंक्शन के अंदर रख लिया, फंक्शन हमने किया लोड स्क्रिप्ट एंड यहाँ से हमने जस्ट उसका यूआरएल यहाँ से हमें एज ए पैरामीटर यूज़ करना है एंड इसको हम फंक्शन के अंदर इस तरह से रख सकते हैं एंड इस यूएल ये जो यूआरएल है उसको हम जस्ट यहाँ पर पास कर देंगे। एंड इसके बाद हम चाहें तो इसको हेड के अंदर भी रख सकते हैं, जहाँ हमने बॉडी में किया इसको जस्ट हेड के अंदर भी हम अपेंड करा सकते हैं। तो अब देखिए, अब इस जब फंक्शन को हम यहाँ पर जस्ट हमें फंक्शन को कॉल करना है और यहाँ पर इसका पाथ पास कर देना है, यूआरएल मतलब वो जो है, तो हमारे केस में J S slash array dot J S file है। तो देखिए जैसे ही मैंने इसको कॉल करूँगा फंक्शन को, तो ये यहाँ देखेंगे अगर आप, तो ये हेड के अंदर देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए आप हेड के अंदर एक स्क्रिप्ट टैग क्रिएट हो गया है J S slash array dot J S. तो इस तरह से हम डायनेमिकली अपना जो एक स्क्रिप्ट टैग को क्रिएट कर सकते हैं। अब हम चाहें तो इस बॉडी के अंदर अपेंड कराएं या फिर हेड में कराएं, जहां भी हम जैसे मतलब जिस तरह की रिक्वायरमेंट है वैसे हम कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम क्या है एलिमेंट्स को क्रिएट कर सकते हैं JavaScript में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।